नमस्कार दोस्तों दोस्तों ये है होम थिएटर। तो ये बिजली से बजता है तो आज इस वीडियो में इसको बैटरी से बजाने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ में। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि इसको बिजली से चेक करके दिखाते हैं, उसके बाद में बैटरी से चेक करेंगे।
Bluetooth mode.
तो दोस्तों ये बिल्कुल ही ठीक काम कर रहा है। तो सबसे पहले क्या करना है, होम थिएटर को पीछे से इसका ढक्कन है वो खोल लेते हैं। तो इसमें दोस्तों दो सिर्फ़ पेंच कसे हुए हैं तो दोनों स्क्रू को खोल लिया है इस तरीके से। देखिए अब इसके ढक्कन को हटा देते हैं। तो इसमें दोस्तों थ्री आईसी का बोर्ड लगा हुआ है। अगर फोर आईसी का भी बोर्ड हो तो इसी तरह से उसके कनेक्शन होंगे। तो अब दोस्तों करना क्या है, जो इसमें ट्रांसफार्मर लगा हुआ है बारह ज़ीरो बारह दो एम्पियर का, तो इसके जो थ्री वायर हैं, ये थ्री वायर को हटा देना है। तो देखिए आयरन की मदद से इसके थ्री वायर हटा देते हैं। तो इस तरीके से थ्री वायर को हटा दिया है। देखिए ये वायर हैं बिल्कुल अलग हो गए हैं। तो अब दोस्तों क्या करना है, जहाँ पर ये थ्री वायर लगे हुए थे वहीं पर ये थ्री वायर अलग से लगा लेना है, थोड़े लंबे जो कि बैटरी में लगाए जा सकें। तो सबसे पहले इन वायरों को सोल्ड कर लेते हैं। इसमें दोस्तों जो बीच वाला वायर है वो बैगनी कलर का वायर लगाएँगे और सफ़ेद और क्रीम कलर वाले वायर को लेफ़्ट राइट में सोल्ड करेंगे। बिल्कुल इसी तरह से सोल्ड करना है जिस तरह से मैंने वायर लगाए हुए हैं, क्रीम कलर का बैगनी और सफ़ेद। तो चलिए अब इसको बैटरी से चेक करके दिखाते हैं। दोस्तों इसमें इस तरह की बारह बारह वोल्टेज की दो बैटरी लगेंगी। अब इनको किस तरह से ज्वाइंट करना है वो भी बताते हैं। देखिए दोस्तों इसमें एक लाल वायर और एक हरी वायर, दोनों वायर को आपस में इस तरह से उमेट लेना है, ठीक है। अब इस वायर में जो बैगनी कलर का वायर है वो वायर जोड़ना है, क्योंकि ये बीच वाला वायर है ये ग्राउंड का होता है। तो तो एक प्लस का सिरा और माइनस का सिरा दोनों बैटरी के ज्वाइंट किए हुए हैं, उसी वायर के ऊपर इस बैगनी कलर के वायर को उमेट देना है, जैसा कि मैंने उमेटा हुआ है। एक बैटरी का माइनस का सिरा और एक बैटरी का प्लस का सिरा, उसी में ये बीच वाली वायर। उसके बाद में जो दो वायर बची हुई हैं, एक सफ़ेद रंग की और एक स्लेटी रंग की, उन वायरों को एक प्लस के सिरे में लगाना है बैटरी के और दूसरे तरफ़ वाली में माइनस के सिरे में लगाना है। मतलब सफ़ेद और क्रीम कलर की वायर अगर उल्टी भी जुड़ जाए तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन जो बीच वाली वायर है उसको बिल्कुल ठीक तरह से लगाना है।
Bluetooth mode.
तो चलिए इसके कनेक्शन हो गए हैं। तो इसको इस तरह से सिर्फ बंद कर देंगे। देखिए ढक्कन को अभी कसेंगे नहीं, इसको सबसे पहले चेक करके दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों इसका जो मेन प्लग है वो बिल्कुल अलग है और बैटरी से लाइट है इसमें आ रही है। तो मोबाइल से अब सॉन्ग को बजाते हैं।
तो इस तरह से दोस्तों आप होम थिएटर को बैटरी से बजा सकते हैं। तो चलिए एक बार फिर से इसको दिखाते हैं कि अभी भी ये बैटरी से ही बज रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कहीं बिजली से लगा दिया हो। तो देखिए दोस्तों, अभी भी इसमें ये थ्री वायर लगे हुए हैं और जो बिजली के वायर हैं वो हटे हुए हैं। देखिए दोस्तों, ये बैटरी के वायर अभी भी लगे हुए हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप होम थिएटर को बैटरी से बजा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।